हाय गाइस, मेरा नाम है चिराग और आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं OnePlus Bullet Z2 के बारे में। और ये OnePlus का एक premium neckband style wireless headphones है। इसके पहले OnePlus Bullet Z, Bullet Z base edition launch हो चुके हैं जो अब डिसकंटिन्यू हो गए हैं और Z2 अभी अभी रिसेंटली लॉन्च हुआ है। और क्योंकि ये एक लेटेस्ट प्रोडक्ट है तो डेफिनेटली हमको इसमें कुछ प्रीवियस जनरेशन से डेफिनेटली अपग्रेड्स देखने को मिलते हैं। बाकी ब्रांड्स अपने बहुत सारे ईयरफोन्स लॉन्च करती रहती है जिससे हम कंफ्यूज हो जाते हैं कि कौन सा बेटर ऑप्शन है, लेकिन OnePlus साल में ऐसे कुछ एक दो ही प्रोडक्ट लॉन्च करता है जिससे हमको चॉइस मेकिंग में बहुत ज़्यादा आसानी हो जाती है। प्राइस है इनकी टू थाउजेंड रुपीज़ और ऑफर्स के टाइम पे आपको ये एटीन हंड्रेड से नाइनटीन हंड्रेड रुपीज़ के अराउंड में मिल जाएंगे। इसमें हमको ज़्यादा प्राइस ड्रॉप देखने को नहीं मिलता है। अब इसके बॉक्स की बात कर लेते हैं। इनकी पैकेजिंग भी बहुत ही मस्त होती है और जब आप इनको अनबॉक्स करोगे तो आपको एक प्रीमियम एक्सपीरियंस मिलेगा। इसमें हमको तीन कलर ऑप्शंस मिलते हैं, ब्लैक, ब्लू और रेड। बॉक्स में सबसे पहले मिलता है हमको ईयरफोन्स, उसके बाद मिलता है एक बॉक्स जिस पे लिखा हुआ है charge for ten minutes, enjoy for twenty hours. मतलब यहाँ पे हमको एक फास्ट चार्जिंग ईयरफोन्स मिलेंगे जिसमें हमको सुपर फास्ट चार्जिंग मिलने वाली है। मतलब आप सिर्फ दस मिनट की चार्जिंग पे ट्वेंटी आवर्स का प्लेबैक इसमें एक्सपेक्ट कर सकते हो। इसके अंदर हमको मिलती है डॉक्यूमेंटेशन जिसमें हमको वारंटी इन्फॉर्मेशन और यूज़र मैनुअल मिलती है। कुछ extra pair of ear tips मिलते हैं आपके अलग-अलग ईयर्स की साइज़ के अकॉर्डिंग। आपको जो ईयर टिप्स ज़्यादा पसंद है या फिर जो बेस्ट फिट है वो आप इसमें यूज़ कर सकते हो। रेड केबल क्लब का कार्ड मिलता है और मिलती है हमको एक OnePlus ब्रांडिंग वाली U S B C cable earphones को चार्ज करने के लिए। इनको पेयर करना भी बहुत ही आसान है। सॉफ्ट सिलिकॉन मटेरियल से ईयरफोन्स बने हुए हैं और काफ़ी कंफर्टेबल है। आपको ऐसा कोई हैवी या फिर अजीब सा नहीं फील होगा। बहुत ही लाइट वेट है और आपकी पॉकेट में भी आप इसको इजीली कैरी कर सकते हो। बहुत ही अच्छी तरह से ये फोल्ड हो जाते हैं। ईयरफोन्स की राइट साइड में मिलती है हमको OnePlus की ब्रांडिंग और लेफ्ट साइड में हमको इसके सारे कंट्रोलर्स मिल जाते हैं जिसमें हमको वॉल्यूम अप डाउन बटन है और एक सेंटर बटन है। ये मल्टी फंक्शनल बटन है और सारे फंक्शंस मैं आपको यहाँ पे मेंशन कर दूंगा। इसके साइड में हमको माइक्रोफोन मिलता है कॉल्स को आंसर करने के लिए और उसके पास है एक U S B C port earphones को चार्ज करने के लिए। ईयर टिप्स की डिज़ाइन है पहले से इम्प्रूव कर दी गई है और ये मेटल केसिंग में आते हैं और इनकी जो ईयर टिप्स है उसमें हमको पहले की तरह मैग्नेटिक कंट्रोल्स मिलते हैं जिससे कि आप इनको ऑन ऑफ कर सकते हो। और ये फीचर मुझे बहुत ही ज़्यादा कन्वीनियंट लगता है। जब भी आपको ईयरफोन्स को यूज़ नहीं करना है तो आप इनको एक दूसरे से चिपका कर रख सकते हो।
जिससे कि ये डिस्कनेक्ट हो जाएंगे आपके फ़ोन से और ऑफ हो जाएंगे। और फिर जब आप इनको सेपरेट करोगे तो ये ऑटोमेटिकली कनेक्ट हो जाते हैं। तो ये बहुत ही अच्छा फीचर है। आपको ये फीचर कैसा लगा मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताना। स्पेसिफिकेशंस की अगर बात करें तो यहाँ पे हमको मिलता है ब्लूटूथ वर्जन 5, जिससे कि आपको बहुत ही अच्छी कनेक्टिविटी मिलेगी। और यहाँ पे इस बार हमको ड्राइवर्स मिलते हैं 12.4 एम एम के, जो कि एक डेफिनेटली अपग्रेड है। प्रीवियस जनरेशन में हमको 9.2 एम एम के ड्राइवर्स मिलते थे, तो डेफिनेटली आपका म्यूज़िक एक्सपीरियंस एनहेंस होने वाला है। यहाँ पे हमको ए आई नॉइस कैंसिलेशन मिलता है, जिससे कि आपकी कॉलिंग एक्सपीरियंस है वो भी बेटर हो जाएगा। इसमें हमको सुपर फास्ट चार्जिंग मिलती है, जैसे मैंने आपको पहले बताया कि आप इसको सिर्फ 10 मिनट्स को चार्ज करने पे 20 आवर्स तक का प्लेबैक को एक्सपीरियंस कर पाओगे। और यहाँ पे जो टोटल प्लेबैक टाइम है वो है 30 आवर्स का, जो कि बहुत ही डेफिनेटली एक अपग्रेड है। तो अगर आप इन ईयरफोन्स को कभी भूल भी गए चार्ज करना तो आपको कोई चिंता करने की ज़रूरत नहीं होगी। आप इनको 5-10 मिनट चार्ज करोगे तो आपको दिन भर का प्लेबैक टाइम मिल जाएगा। और इसमें हमको I P fifty five sweat और वाटर रेजिस्टेंस भी मिलता है। अब फाइनली अगर इसकी साउंड क्वालिटी की बात करें तो जितना मैंने इनको यूज़ करा है मुझे डेफिनेटली इसका जो साउंड है वो बहुत ही पसंद आया है। ड्राइवर्स की साइज़ इंक्रीज़ होने से यहाँ पे जो बेस है वो बूस्ट हो चुका है और यहाँ पे जो लो है और मिड्स हैं उसमें भी आपको बहुत ही अच्छा साउंड एक्सपीरियंस होने वाला है। और अगर आप बेस लवर हो तो आपको डेफिनेटली बहुत ही ज़्यादा मज़ा आने वाला है, क्योंकि 12.4 एम एम के जो ड्राइवर्स हैं वो डेफिनेटली एक अपग्रेड हैं और नॉर्मल सॉन्ग्स में भी आप इनको बहुत ही अच्छा सा एक्सपीरियंस मिलने वाला है। और कॉलिंग भी आपकी इम्प्रूव हो चुकी है। बैटरी का ऑलरेडी मैंने आपको बता चुका हूँ। और मार्केट में भी बहुत सारे neckband style earphones already available हैं, कुछ में तो हमको इससे भी ज़्यादा अच्छी स्पेसिफिकेशंस ऑफर होती हैं, लेकिन इन ईयरफोन्स का जो एक्सपीरियंस है वो डेफिनेटली प्रीमियम मिलने वाला है। और अभी बहुत सारे टी डब्ल्यू एस ईयरफोन्स भी लॉन्च हो रहे हैं, लेकिन मुझे पर्सनली neckband स्टाइल ज़्यादा कन्वीनियंट लगता है। कोई खो जाने का डर नहीं होता है, लॉन्ग लाइफ आपको बैटरी मिल जाती है और यहाँ पे जो प्राइस है वो भी कम होती है। वैसे आपको किस टाइप के ईयरफोन ज़्यादा पसंद है मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताना।
तो इस वीडियो में मैंने आपको बताया OnePlus Bullets Z2 wireless neckband earphones के बारे में। अगर आपको इनको परचेज़ करना है तो इसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। आपको ये ईयरफोन्स कैसे लगे मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताना और कोई डाउट्स हो तो प्लीज़ कमेंट्स में पूछ लेना। और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लो। मिलता हूँ आपसे ऐसी और इंटरेस्टिंग वीडियोज़ में, तब तक के लिए बाय बाय।